हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं Geography का चैप्टर नंबर वन क्लास टेंथ से संसाधन और विकास। ओके, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ेंगे, ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे। जो जो डेफिनेशंस होती हैं जो पूछी जाती है एग्जाम में वो चीज़ें देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि संसाधन होते क्या हैं। संसाधन क्या होते हैं? प्रकृति से प्राप्त विभिन्न वस्तुएं जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्राप्त प्रयुक्त होती हैं, जिनको बनाने के लिए क्या प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, वो सब क्या हैं? संसाधन है। ठीक है, तो प्रकृति से जो भी प्राप्त होता है क्या कहलाता है? जो आवश्यकताओं को पूरा करे वो संसाधन कहलाता है। ओके, जो जीवमंडल से संसाधन प्राप्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें जैव संसाधन कहते हैं। और जो निर्जीव वस्तुओं द्वारा निर्मित संसाधन होते हैं वो कौन से होते हैं? अजैव संसाधन कहलाते हैं। ओके, आगे है नवीकरणीय संसाधन कौन से होते हैं? वे संसाधन जिन्हें विभिन्न भौतिक, रासायनिक अथवा यांत्रिक प्रक्रियाओं के द्वारा पुनः उपयोगी बनाया जा सकता है, नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। मतलब जिन संसाधनों का जो है हम बार बार यूज कर सकते हैं आ, वो क्या होते हैं? हमारे नवीकरणीय संसाधन होते हैं। जैसे एग्जाम्पल भी दिया, आ, वायु हो गया, जल हो गया, सूर्य का प्रकाश आदि क्या है। ठीक है, आ, ये क्या है? नवीकरणीय संसाधन है। आगे है वे संसाधन जिन्हें एक बार उपयोग में लाने के बाद पुनः उपयोग में नहीं लाया जा सकता, इनका निर्माण तथा विकास एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में हुआ है, अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। ठीक है, तो वो संसाधन जिनको हम एक बार यूज कर लेते हैं तो वो उन्हें जो है दोबारा उपयोग में नहीं ला सकते हैं, जैसे खनिज। ठीक है, निजी स्वामित्व वाले व्यक्तिगत संसाधन कहलाते हैं, जो जिन पर किसी व्यक्ति का अधिकार होता है या निजी स्वामित्व कह लीजिए, वो क्या होते हैं? व्यक्तिगत संसाधन कहलाते हैं। ओके, सामुदायिक संसाधन क्या होते हैं? जिनका उपयोग समुदाय के सभी लोग करें उसे सामुदायिक संसाधन कहा जाता है। ठीक है, किसी भी प्रकार के संसाधन जो राष्ट्र की भौगोलिक सीमा के भीतर मौजूद हों वो राष्ट्रीय संसाधन होते हैं। राष्ट्रीय संसाधन कौन से? जो एक भौगोलिक सीमा के अंदर मौजूद होते हैं वो राष्ट्रीय संसाधन हो जाएंगे। व्यक्तिगत सामुदायिक संस्थानों को राष्ट्रहित में राष्ट्रीय सरकार द्वारा अधिग्रहित किया जा सकता है। ठीक है, वे संसाधन जो किसी क्षेत्र में विद्यमान हो तो हैं परंतु इनका उपयोग नहीं हो रहा है, तो वो कैसे संसाधन होते हैं? वो संभाव्य संसाधन कहलाते हैं। मतलब आ, संसाधन हैं लेकिन उपयोग नहीं हो रहे हैं तो वो संभाव्य संसाधन हो जाएंगे। ठीक है, वे संसाधन जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है, इनके उपयोग की गुणवत्ता तथा मात्रा निर्धारित हो चुकी है, उन्हें विकसित संसाधन कहा जाता है। ठीक, प्रकृति में उपलब्ध होने वाले वे पदार्थ जो मानव आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं लेकिन तकनीकी ज्ञान न होने या पूरी तरह विकसित न होने के कारण पहुंच के बाहर हैं, वो क्या कहलाते हैं? भंडार कहलाते हैं। ठीक है, आगे देखिए सतत पोषणीय विकास क्या होता है। इसका मतलब क्या है कि इस तरीके से विकास किया जाए जिससे पर्यावरण को हानि न पहुंचे तथा वर्तमान में किए जा रहे विकास के द्वारा भावी पीढ़ियों की आवश्यकताओं को अवहेलना न हो। मतलब जो विकास अभी हो रहा है उसका भविष्य में जाकर भी कोई आ, बुरा प्रभाव ना हो, वो क्या होता है? सतत पोषणीय विकास होता है। ओके, संसाधन नियोजन, ऐसे उपाय अथवा तकनीक जिसके द्वारा संसाधनों का उचित प्रयोग सुनिश्चित किया जा सके, वो क्या कहलाता है? संसाधन नियोजन कहलाता है। संसाधनों का न्याय संगत तथा योजनाबद्ध प्रयोग जिससे संसाधनों का अपव्यय न हो, वो क्या होता है? संसाधन संरक्षण होता है। ठीक है, नेक्स्ट है भूमि निम्नीकरण क्या होता है। देखिए विभिन्न प्राकृतिक और मानवीय क्रियाकलाप, मतलब जो मानव के द्वारा क्रियाकलाप होती है या जो प्राकृतिक चीज़ें होती है, बाढ़ आना, आपदा वगैरह जो भी है, उनके द्वारा जो है मृदा का कृषि के योग्य न रह पाना क्या कहलाता है? भूमि निम्नीकरण कहलाता है। ओके, वह क्षेत्र जहां वर्ष में एक बार या एक से अधिक बार कृषि की गई हो उसे क्या कहते हैं? उसे कहा जाता है या तो निवल या फिर शुद्ध बोया गया क्षेत्र कहा जाता है। ओके, शुद्ध बोए गए क्षेत्र में प्रति भूमि को जोड़ना कुल बोया गया क्षेत्र कहलाता है। नेक्स्ट है वह भूखंड जिस पर कुछ समय खेती नहीं की जाती और खाली छोड़ दिया जाता है। ठीक है, कुछ समय खेती नहीं करते हैं, मतलब खेती करने के बाद जो है कुछ समय के लिए खाली छोड़ देना उसे, वो क्या कहलाता है? परती भूमि कहलाता है। बंजर भूमि क्या होती है? वह भूखंड जिस पर कोई पैदावार नहीं होती तथा जो पहाड़ी, रेतीली अथवा दलदली होती है। ठीक है, जहां पर कोई भी पैदावार ना हो वो बंजर भूमि होती है। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में मिट्टी की ऊपरी परत के तेजी से कटाव से जो निर्मित मृदा होती है वो कौन सी होती है? लेटेराइट मृदा होती है। इंपॉर्टेंट है ये याद रखिए। मृदा अपरदन क्या होता है? प्राकृतिक कारकों द्वारा मृदा का एक स्थान से हटना मृदा अपरदन कहलाता है।
ठीक है, प्राकृतिक कारक वही बाढ़ वगैरह, तो मृदा का हटना मृदा अपरदन। उत्खात भूमि क्या होता है? प्रवाहित जल तथा पवनों के द्वारा किए जाने वाले मृदा अपरदन से उत्खात भूमि का निर्माण होता है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन देखिए, भारत में सबसे अधिक कौन सी मृदा पाई जाती है, इसका निर्माण किस प्रकार हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि भारत में सबसे अधिक कौन सी मृदा पाई जाती है। देखिए भारत में जो सबसे अधिक मृदा पाई जाती है वो पाई जाती है जलोढ़ मृदा, जलोढ़। और इसका निर्माण कैसे हुआ है? नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से जो है जलोढ़ मृदा का निर्माण हुआ है। महाराष्ट्र, सौराष्ट्र और मालवा में कौन सी मृदा पाई जाती है और इस मृदा का निर्माण किस प्रकार हुआ है? तो देखिए महाराष्ट्र, सौराष्ट्र और मालवा में पाई जाती है काली मृदा। काली मृदा का नाम और क्या है? रेगुर मिट्टी भी के नाम से भी जाना जाता है इसे, ये भी याद रखिए। और इसका निर्माण कैसे होता है काली मिट्टी का? ज्वालामुखी के मैग्मा और आग्नेय शैलों के द्वारा जो है काली मिट्टी का निर्माण होता है। ठीक है, इसका निर्माण था जलोढ़ मृदा का, जो नदियों द्वारा अवसाद लाए जाते हैं उनसे, और इसका ज्वालामुखी के मैग्मा और आग्नेय शैलों से काली मृदा का निर्माण। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, मृदा निर्माण की प्रक्रिया में दो महत्वपूर्ण कारकों के नाम लिखिए। तो दो नहीं, हम सारे ही देख लेते हैं जो महत्वपूर्ण कारक होते हैं इसमें। उच्चावच होता है, जलवायु, वनस्पति, ह्यूमस, शैले, जनक शैल। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण कारक होते हैं मृदा निर्माण में। भारत में पाई जाने वाली विभिन्न मृदाओं में से किन्हीं दो के नाम लिखिए। तो भारत में पाई कौन कौन सी मृदा पाई जाती है सारी देख लेते हैं। देखिए जलोढ़ मृदा पाई जाती है भारत में, जो सबसे ज्यादा पाई जाती है। काली मिट्टी पाई जाती है, काली मृदा। लैटेराइट पाई जाती है, ठीक है। इसके अलावा मरुस्थलीय मृदा, लाल व पीली मृदा, और इसके अलावा वन मृदा। ओके, तो ये याद रखिए। नेक्स्ट है, वन मृदा की कोई दो विशेषताएं बताइए। ओके, वन मृदा की दो विशेषताएं बताया नहीं है। तो हिमालय के क्षेत्रों में ये अह्यूमस रहित होती हैं और ऊपर जो ऊपरी ढलान होती है वहाँ पर इनका जो निर्माण होता है, गठन होता है, वो मोटे कणों के द्वारा होता है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है मरुस्थलीय मृदा। मरुस्थलीय मृदा की दो विशेषताएं क्या हैं, मतलब आ, आ, कौन सी होती है मरुस्थलीय मृदा? देखिए इसमें का जो रंग होता है मरुस्थलीय मृदा का वो होता है रंग लाल और भूरा। ठीक है, रेतीली और लवणीय होती है मरुस्थलीय मृदा।
और इसमें ह्यूमस और नमी की मात्रा की कम होती है। ह्यूमस भी कम होता है और नमी की मात्रा भी कम होती है मरुस्थलीय मृदा में। ठीक है, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था पर्यावरण संरक्षण तथा सामाजिक आर्थिक विकास, विकास की समस्याओं को हल करना। ठीक है, एजेंडा 21 क्या है? एजेंडा 21 है एक कार्यसूची। एजेंडा 21 क्या है? एक कार्यसूची है जिसका उद्देश्य है समान हित, पारस्परिक आवश्यकताओं और जिम्मेदारियों के अनुसार पर्यावरण क्षति और गरीबी और रोगों को, रोगों से निपटना। ठीक है, पर्यावरण क्षति, गरीबी और रोगों से निपटना जो है ये एजेंडा 21 का कार्य है। ओके, किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां सोपानी कृषि यानी कि सीढ़ीदार कृषि की जाती है, इस प्रकार की कृषि का लाभ क्या है? तो देखिए सीढ़ीदार कृषि की जाती है जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहां पर, उत्तराखंड हो गया, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश हो गया, उधर पूर्व की साइड मणिपुर हो गया, नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, यहाँ पे होती है सीढ़ीदार कृषि। और लाभ क्या है? ये क्या करती है? मृदा अपरदन को नियंत्रित करती है। मृदा अपरदन को नियंत्रित करने का काम करती है सीढ़ीदार कृषि। और सीढ़ीदार कृषि को और क्या कहा जाता है? सोपानी कृषि भी कहा जाता है। तो पहाड़ी इलाकों में ज़्यादा होती है। उत्तर में हमने पढ़ लिया जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में। अगर पूर्व की साइड चले तो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम में। ठीक है, चलिए ऐसी दो मानवीय क्रियाएं लिखिए जिनके द्वारा भूमि का निम्नीकरण होता है। तो किसके द्वारा होता है? वनोन्मूलन, वनों के काटने से होता है, अति पशुचारण से होता है वनों भूमि का निम्नीकरण, खनन से होता है और अत्यधिक भौमजल के निष्कासन से जो है भूमि का निम्नीकरण होता है। ठीक, आगे देखिए संसाधन के अति उपभोग से, मतलब संसाधनों का जब हम ज्यादा उपयोग करते हैं कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती हैं? पर्यावरण प्रदूषण, ओजोन परत का क्षय, भूमि निम्नीकरण का होना, संसाधनों का ह्रास, तो ये सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। खादर और बांगर में क्या अर्थ है? खादर होती है नवीन जलोढ़ मृदा, ठीक है, ये क्या होती है? नवीन जलोढ़ मृदा। और बांगर होती है प्राचीन जलोढ़ मृदा। ये नाम पूछ सकते हैं, प्राचीन जलोढ़ मृदा को कौन सी है? तो वो है बांगर। नवीन जलोढ़ मृदा कौन सी है? खादर। खादर जो होती है ना वो होती है अधिक बारीक और रेतीली, बारीक भी होती है और रेतीली, और इसमें होती है कंकड़ और कैल्शियम कार्बोनेट। ओके, ये पाई जाती है। खादर जो होती है ये नदी के पास डेल्टा तथा बाढ़ निर्मित जो मैदान होते हैं वहां पर पाई जाती है। और बांगर जो होती है ये नदी से दूर ऊंचे सतरों पर पाई जाती है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे पर टिप्पणी लिखिए। देखिए पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था, सबसे पहले तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये हुआ कहाँ था। ठीक है, पृथ्वी सम्मेलन तो उन्नीस सौ बानवे में ये हुआ था रियो डी जेनेरियो में। रियो जेनेरियो में कहाँ पर है ये? ब्राजील में है। तो यहाँ पर आयोजित किया गया था। ओके, और इसमें जो है सौ से अधिक राष्ट्र देशों के अध्यक्षों ने भाग लिया था, सौ से अधिक देशों के राष्ट्र अध्यक्षों ने भाग लिया था। और इसका आ, वो पढ़ लिया हमने, क्या करना था, पर्यावरण संरक्षण और सामाजिक आर्थिक समस्याओं को हल ढूंढने से ये रिलेटेड था। ठीक है, तो बस यही था मेन इसमें। मृदा अपरदन को कैसे रोक सकते हैं, कैसे रोका जा सकता है? नदियों पर बांध बनाकर उनके बहाव को कम करके हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। वृक्ष लगाकर हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। पहाड़ी क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेत बनाकर, जैसे हमने ऊपर पढ़ा भी। इसके अलावा मरुस्थलीय क्षेत्रों के किनारों पर पेड़ लगाकर और कांटेदार वनस्पति लगाकर मरुस्थलीय क्षेत्रों में हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। ठीक है, ओके, शुद्ध बोए गए क्षेत्र तथा कुल बोए गए क्षेत्र में क्या अंतर होता है? देखिए शुद्ध बोया गया क्षेत्र कौन सा होता है? कुल ज्ञात क्षेत्रफल का वह भाग जो कृषि के लिए उपयोगी हो। और कुल बोया गया क्षेत्र कौन सा होता है? वह क्षेत्र जिसमें कृषि अवधि में एक से अधिक फसलें बोई जाती हैं। ठीक है, भारत में कुल क्षेत्रफल का लगभग आधा भाग है जो शुद्ध बोया गया क्षेत्र है, और कुल बोया गया क्षेत्र जो है ये शुद्ध बोए गए क्षेत्र से ज्यादा है। ठीक, तो यही होता है इसमें। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट बनता है, ओके, भारत में पाई जाने वाली मृदा, ये इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पे क्वेश्चन कि भारत में कौन कौन सी मृदा पाई जाती है। तो सबसे पहले हमने जो पढ़ी थी मृदा, वो कौन सी पाई जाती है? जलोढ़ मृदा पाई जाती है। जलोढ़ मृदा कहाँ पर पाई जाती है ये? उत्तरी मैदान में ज़्यादा पाई है। और किसके द्वारा विकसित होती है? सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्रों के द्वारा जो है जलोढ़ मृदा विकसित होती है। बहुत उपजाऊ होती है और किन फसलों के लिए उपयुक्त है ये इंपॉर्टेंट है। तो ये गन्ना, चावल और गेहूं, गन्ना, चावल और गेहूं के लिए जो मृदा उपयुक्त है वो है जलोढ़ मृदा। ठीक है, ये हो गया जलोढ़ मृदा। फिर आती है काली मृदा सेकंड नंबर पे। काली मृदा को और किस नाम से जानते हैं? रेगुर मिट्टी, यानी कि रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है। और इसका एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कपास के लिए कौन सी मृदा सबसे उपयुक्त रहती है, तो वो है काली मृदा। कपास और मूंगफली, इन दोनों के लिए जो उपयुक्त मिट्टी है वो कौन सी है? काली है। और ये कहाँ पाई जाती है? महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के पठार में ये पाई जाती है। ठीक है, ओके, इसके अलावा है लाल और पीली मृदा। लाल और पीली मृदा तो लोहे की आ, आ, लोहे के कणों की अधिकता के कारण जो है इसका रंग कहीं पर लाल है और कहीं पर पीला पाया जाता है। लेकिन ये याद रखिए लाल रंग क्यों पाया जाता है इसका, लोहे के कणों की अधिक अधिकता के कारण जो है इसका रंग लाल या पीला होता है। ठीक है, और ये पाई जाती है उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य गंगा के मैदान के दक्षिण छोर और पश्चिम घाट में पहाड़ियों में। ठीक है, नेक्स्ट जो है लेटेराइट। लेटेराइट ये किस फसल के लिए सबसे उपयुक्त है? ये काजू की फसल के लिए उपयुक्त है। इसमें ह्यूमस की मात्रा जो होती है वो कम होती है और ये पाई जाती है उधर साउथ साइड में, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और असम के पहाड़ी क्षेत्रों में। ठीक है, ओके, इसके अलावा मरुस्थलीय मृदा है जिसका रंग लाल भूरा था, हम ऊपर पढ़ चुके हैं। ह्यूमस और नमी की मात्रा कम होती है, रेतीली और लवणीय होती है। और इसके अलावा वन मृदा और है एक, वन मृदा जो है ये पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। ठीक है, ये बस यही चीज़ें याद रखिए इसके बारे में। बाकी काली मिट्टी और जलोढ़ मृदा जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काली मिट्टी से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार पूछे भी जाते हैं। ओके, तो ये था chapter number one. Thank you so much.